प्रित्वी का वायू मंडल वायू मंडल गैसों के मिश्रन से बना हुआ है अधिकतर ओक्सिजिन और नाइट्रोजिन है जो प्रित्वी के चारो और कंबलनुमा आच्छादित है हमारे ग्रह की वायू उनहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजिन और 21 प्रतिशत ओक्सिजिन है छोटे परिमान में बची हुई वायू कार्बन डाय ओक्साइड तथा अन्य गैसों से रची गई है वायू मंडल के बिना हम यहां रह नहीं सकते हैं वे गैसें सूर्य से आने वाली खतरनाग किर्णों का अवरुद कर हमारी रक्षा करती हैं तथा इस प्रकार प्रित्वी पौधों और प्रानियों को रहने योग्य बनाती हैं प्रित्वी के वायू मंडल की पांच परते हैं ट्रोपोस्पियर, स्ट्राटोस्पियर, मीसोस्पियर, थर्मोस्पियर और एक्सोस्पियर वायू मंडली यह गैसें जैसे उचे बढ़ते हैं वैसे विरल होते हैं ट्रोपोस्फिय वायू मंदल की सबसे नीचली परत है वह पृत्विक से प्रारंब होकर दुरुविक शेत्र में साथ किलोमीटर से लेकर 23,000 भू मद्य रेखा के 17 किलोमीटर 6,000 फीट तक फैली है मौसम के बदलाव के कारण कुछ परिवर्तन होते हैं वायू मंदल का यह भाग अधिक्तम घना है इस परत में उचाई पर बढ़ने से तापमान 17 डिग्री सेल्शिय से माइनस 52 डिग्री सेल्शिय से तक गिरता है ट्रोपोस्फियर को मौसमी परत कहते हैं क्यूंकि बर्थ, हवा तथा बारिश इसी परत से जुड़ी हुई है स्ट्राटोस्फियर ट्रोपोस्फियर के तुरंद बात प्रारंब होता है यह 50 किलोमीटर 31 मील तक फैला हुआ है ट्रोपोस्फियर की तुलना में इस भाग का वायू मंडल शुष्क और विरल है इस भाग का तापमान परा बैंगनी विकरन के अवशोशन के कारण माइनस 3 डिग्री सेल्शिय से क्रमवार बढ़ता जाता है सौर परा बैंगनी विकरन को अवशोशन एवं विखराव करने वाली ओजोन परत इसी में है हवा का 90 प्रतिशत भाग ट्रोपोस्पियर और स्ट्रेटोस्पियर में उपस्तित है मीसोस्पियर स्ट्राटोस्पियर के तुरंट उपर प्रारंग होता है और 85 किलोमीटर तिरपन मील तक उचा है इस क्षेत्र में तापमान जैसे उचे बढ़ते हैं वैसे माइनस 93 डिग्री सेल्शियस तक गिरता है सूर्य से उच्जा सोख लेने के कारण रासायनिक उत्तेजना की स्थिती में रहते हैं यहां पर अधिक्तम उलकाएं वायू मंडल में प्रविष्ट होते ही जल जाती है थर्मोस्पियर मीसोस्पियर के तुरंथ उपर है और 600 किलोमीटर 372 मील उचाई तक पैला हुआ है सौर उच्जा के कारण उचाई बढ़ जाने पर तापमान भी बढ़ जाता है इस भाग का तापमान 1727 डिग्री शेल्सियस तक उचा बढ़ सकता है यहां रासायनिक प्रतिक्रिया प्रित्वी तल से तीव्रतर होती है यह परत उपरी वायू मंडल जानी जाती है थर्मोस्पियर के साथ आयनोस्पियर भी है ऐसा स्थान जहां चार्ज किये पार्टिकल्स होते हैं एक्सोस्पियर यह थर्मोस्पियर के उपर प्रारंब होता है तथा वहां तक बढ़ता है जहां अंतर ग्रही गैसें आकाश में हैं प्रित्वी से 500 किलो मीटर उपर आरंब होता है तथा यह सबसे उची परत है वायू मंडल के इसक शेत्र में हाइडरोजिन तता हीलियम गैसे उपस्तित होती है जो वायू मंडल के प्रमुक घटक है तथा वे अती कम विरलता में पाई जाते हैं